Corona के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए प्रशासन की ओर से शहर में लॉकडाउन लगाया गया है। शहर में लगे लॉकडाउन को लेकर कई व्यापारी और नागरिकों ने सख्त नाराजगी जताई है। तो वहीं शहर के सामाजिक कार्यकर्ता और साड़ी ज्वेलरी के व्यापारी अनिल वलोकार इन्होंने शहर में लगे लॉकडाउन का समर्थन करते हुए प्रशासन द्वारा अमल किए जा रहे लॉकडाउन की सराहना की है। पेश है हमारे संवाददाता संजय मिरे, इन्होंने खास मुलाकात में की ये खास बातचीत। आइए देखते हैं।
दर्शकों नमस्कार, खास मुलाकात इस कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपका होस्ट संजय मिरे। दर्शकों, इस समय में हम एक शहर के ऐसे जाने माने व्यापारी जिनका साड़ी और ज्वेलरी का ज्वेलरी का काम है, जी हम बात करने जा रहे हैं शहर के व्यापारी अनिल वलोकार जी। अनिल वलोकार जी के आज कक्ष में हम आए हुए हैं, उनसे जानना चाहेंगे कि corona को लेकर जो विरोध दर्शाया जा रहा है, corona नहीं चाहिए ऐसे कुछ व्यापारियों का कहना है, इस बारे में उनका अपना क्या कहना है, आइए जानते हैं उन्हीं की जुबानी। लेकिन दर्शकों, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जिस प्रकार से nagpur शहर में corona संक्रमितों का जो आंकड़ा बढ़ा हुआ है, शहर में कुल संख्या अठारह एक लाख बयासी हजार पाँच सौ बावन संक्रमितों का आंकड़ा बढ़ा हुआ है, तो वहीं तीन हजार सात सौ छियानवे पॉजिटिव मामले आ चुके हैं और जिसमें से सोलह हजार एक सौ उनतालीस जो संक्रमितों का आंकड़ा था जिनकी जांच की गई वो पॉजिटिव मामले हैं। तो वहीं 23 लोगों की मौतें हो चुकी है और सोलह हजार एक सौ उनतालीस लोगों की जो जांच की गई थी उनमें से 23 लोगों की मौतें हुई। कहने का तात्पर्य है कि कुल मिलाकर nagpur शहर में मौतों का आंकड़ा जो है आज के तारीख में चार, ये news बताने तक के 4528, ये कोई कम आंकड़ा नहीं है, बहुत ज़्यादा आंकड़ा है। 4528 लोगों की corona संक्रमित, corona की महामारी के वजह से मौतें हो चुकी है। अब हम सीधा रुख करने जाएंगे अनिल वलोकार जी इनके पास और उनसे ये जानना चाहेंगे कि आखिरकार वे एक व्यापारी है, उनका इस बारे में क्या कहना है। अनिल जी, सबसे पहले तो बीसीएन की खास मुलाकात इस प्रोग्राम में आपका स्वागत है। अनिल साहब, ये बताएं कि जिस प्रकार से corona संक्रमितों का आंकड़ा दिन ब दिन बढ़ रहा है, एक और व्यापारी इसका विरोध करते हुए नजर आ रहे हैं, आप भी व्यापारी है, आप corona इस महामारी को कैसे या जो लॉकडाउन लगा है इस विषय को लेकर क्या आपकी प्रतिक्रियाएं, क्या कहना चाहोगे आप?
नहीं, विरोध पहले प्रशासन हमको टाइम दिया था, बस तुम संभालो नहीं तो हमको लॉकडाउन करना पड़ेगा, तो भी पब्लिक ने उसे ध्यान दिया नहीं। अभी जब लॉकडाउन किया तो लोग चिल्ला रहे कि लॉकडाउन क्यों किया। भैया प्रशासन का एक तुमको टाइम दिया था लेकिन लोग नहीं मान रहे थे ना, आखिर उनको गवर्नमेंट को लॉकडाउन करना ही पड़ा। तो इसमें लॉकडाउन जान है तो जहान है। तो ये मैं समझ तुम रहोगे तो बिजनेस करोगे, तुम रहोगे तो बिजनेस क्या करोगे, क्या खा करोगे तुम बिजनेस। लॉकडाउन भी जरूर पिछले साल से इस पिछले साल से इस साल का corona का आंकड़ा आपके कहने के जो अभी आपने बताया मेरे साढ़े चार हज़ार का आंकड़ा है, वो हिसाब से ये आंकड़ा ज़्यादा हो गए, पिछले साल से बहुत बड़ा आंकड़ा हो गया ये। तो इस पीरियड में थोड़ा लॉकडाउन अगर किया है तो कोई फर्क नहीं पड़ता, मेरा ऐसा मानना है।
अनिल जी, ये बताइए कि ये तो आपकी बात रही, लेकिन कुछ व्यापारियों का ये कहना है कि corona से जब से लॉकडाउन जो शहर में लग चुका है उनका व्यापार चौपट हो चुका है या हो चुका है या चौपट होने की कगार में है, ये इसमें कितना तथ्य होगा?
देखिए, अभी व्यापार है, व्यापार अपनी जगह है और इंसान अपनी जगह है। अगर इंसान नहीं रहे तो व्यापार क्या करेंगे, मेरे को बताओ। तुम खुद ही अगर जिंदा नहीं रहोगे तो व्यापार किसके लिए करोगे तुम? व्यापार तो खुद के लिए, परिवार के लिए किया जाता है ना। अगर घर का ही कुछ सदस्य अगर कुछ हो जाता है तो फिर क्या करोगे आप, मेरे को बताओ। तो इसलिए थोड़ा बहुत संभालो, अगर दो चार दिन, आठ दिन, पंद्रह दिन का लॉकडाउन लग भी गए तो इसमें कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, मुझे तो भी ऐसा कहना है। बाकी सबके मत अलग अलग हो सकते, लेकिन मैं इस बात इसका ये हूँ कि ये लगा है तो वो गवर्नमेंट भी आंकड़े देख के लॉकडाउन किया है। गवर्नमेंट ने कोई जबरदस्ती नहीं किया। पहले गवर्नमेंट बोले संभाल जाओ, लोग नहीं संभाले, इसलिए उनको लॉकडाउन करना पड़ा। अभी लॉकडाउन कब खत्म हुआ, क्या होगा, ये अपन कुछ बोल नहीं सकते। अभी जैसा आंकड़ा कम होगा फिर लॉकडाउन कम हो जाएगा।
बिल्कुल, जैसे कि इन्होंने प्रशासन की बात की तो मैं आपको बता दूं कि मनपा के जो म्यूनिसिपल कमिश्नर जो थे तुकाराम मुंडे जी, इन्होंने काफ़ी हद तक बहुत अच्छा काम किया था। लेकिन ये मैं नहीं, ये शहर की जनता कह रही है। अब कहते हैं ना कि जाने वालों की याद आती है, याद तब आती है जब वो हमसे कहीं दूर चले जाते हैं। और यही प्रकार के तुकाराम मुंडे जी भले ही आज nagpur शहर की जिम्मेदारी न संभालते हुए किसी और शहर के लिए कामकाज करने के लिए वे चले गए, लेकिन आज उनकी सख्त ज़रूरत थी, ऐसी शहर की जनता कह रही है, कई व्यापारी भी कह रहे हैं। इसमें कुछ तो अच्छी बात होंगी। और तुकाराम मुंडे जैसे अधिकारी जब तक थे तब तक corona इस महामारी से लड़ने के लिए, उनकी रोकथाम करने के लिए काफ़ी हद तक मनपा प्रशासन हो, जिला प्रशासन हो, पुलिस प्रशासन हो या शहर के आम नागरिक हो, इन सब ने काफ़ी अच्छा सहयोग किया था। मगर जैसे ही एक अधिकार पुरुष दूर हो गया तो corona का संक्रमण बढ़ गया। corona के लिए जो एक कामकाज जो करना था या उसकी जो प्रिकॉशन लेना था वो नहीं ली गई प्रशासन की ओर से। इतना नहीं तो शहर के लोगों ने भी corona पूरी तरह से चले गए ये उन्हें लगा और बिंदास लोग रहते गए। ना कोई मास्क पहन रहा था, ना कोई सैनिटाइज कर रहा था, इतने नहीं तो कोई सोशल डिस्टेंसिंग का पालन भी नहीं कर रहा था, जिसके चलते ये बात हो गई कि अब corona का दायरा दिन ब दिन बढ़ रहा है, मौतों का आंकड़ा भी बढ़ रहा है। अनिल जी, मेरा एक सवाल आपसे ये भी था इस समय में तमाम बीसीएन के लाखों दर्शक आपको गौर से देख भी रहे, सुन भी रहे। ऐसे दर्शकों के लिए आप corona इस महामारी से निजात पाने के लिए या इस संक्रमण, संक्रमण से दूर रहने के लिए क्या प्रिकॉशन लोगों ने लेना चाहिए?
बस अभी जब लॉकडाउन लोगों ने अपने घर में रहना चाहिए, सैनिटाइजर यूज़ करना चाहिए, सोशल, सोशल डिस्टेंसिंग करना चाहिए और जो गवर्नमेंट के जो रूल है वो फॉलो करना चाहिए। तो मेरा कहने का मतलब ये corona भाग यानी nagpur से निकलने कोई टाइम लगता नहीं है। अगर गवर्नमेंट के हिसाब चलो तो ये corona जल्दी ख़त्म हो जाएगा, ऐसा मेरा कहना है।
तो आप थे अनिल वलोकार जी, जिन्होंने बखुवेर बेबा के साथ करते हुए तमाम लोगों को, अ, मार्गदर्शन करते हुए ये बात कही। अब जो कुछ, अ, टीवी पे हमारे को दर्शक देख रहे हैं उनका ये भी कहना होगा कि भैया यदि लॉकडाउन लगा जाए पूरे शहर में तो हम लोग खाएंगे क्या, भूखे मरने की नौबत भी आ पड़ी है। ये भी बात सच्ची है, इसमें कोई झुटलाया नहीं जा सकता, इसमें कोई दो राय नहीं है। कई ऐसे परिवार है, कई ऐसे मध्यम परिवार के कई ऐसे लोग हैं जो भी आज दाने दाने के लिए मोहताज है, भूखे प्यासे बैठे हैं। ऐसे लोगों के लिए जो सामाजिक संस्थाएं हैं, जो एनजीओज है, जो सामाजिक कार्यकर्ता है, उन्होंने आगे आना चाहिए और इन लोगों को भी मदद करना चाहिए। लेकिन भूखे मर रहे ऐसा कहते हुए सिर्फ corona को दूर अनदेखी नहीं करना चाहिए, क्योंकि corona ये इतना बड़ा विनाश काल बना हुआ है और इससे बाहर निकलने के लिए, इससे दूर रहने के लिए और corona को इस शहर से नहीं, इस भारतवर्ष से नहीं बल्कि दुनिया से दूर करने के लिए पूरे विश्व के लोगों ने जो गाइडलाइन दी गई है उसका पालन करना चाहिए। यही समय की मांग है और इसी का समर्थन करते हुए, अ, अनिल वलोकार जी, इन्होंने भी ये बात कही है। अनिल वलोकार साहब, बहुत बहुत, अ, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आपने बिंदास बात आज कही है और यकीनन आपके बातों का प्रभाव भी जनता के ऊपर में असर गिरेगा, व्यापारियों पे असर गिरेगा और हर कोई corona का संक्रमण जो बढ़ रहा है उससे दो हाथ करने के लिए, उसकी रोकथाम करने के लिए प्रशासन ने जो गाइडलाइन दी है उसका पालन करेगा, यही आशाएं करते हैं। दर्शकों, अगली बार फिर हम ऐसी किसी पर्सनालिटी के साथ खास मुलाकात इस कार्यक्रम में आपसे अलग-अलग विषय को लेकर रूबरू करवाएंगे। तब तक मुझे दीजिए इजाजत। कैमरा पर्सन मोनू खान के साथ संजय मीरे, INBCN NEWS nagpur।